नमस्कार दोस्तों, biharichacha यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों दोस्तों अभी हम बात करने जा रहे हैं शुष्क वन अनुसंधान संस्थान का जो ऑनलाइन फॉर्म आया है उस फॉर्म को हम लोग कैसे भरेंगे, इस वीडियो के माध्यम से हम आपको पूरी जानकारी देने की कोशिश करेंगे। दोस्तों ये जो फॉर्म आया हुआ है एमटीएस का, एलडीसी का, फॉरेस्ट गार्ड का, टेक्नीशियन का, ये सारे पोस्ट के लिए आप आवेदन कर सकते हैं। इसका जो क्वालिफिकेशन है वो एजुकेशनल क्वालिफिकेशन मिनिमम आपको टेंथ, ट्वेल्थ, आईटीआई और बीएससी खोज रहा है। तो दोस्तों वीडियो को शुरू करने से पहले हम अपने नए दोस्तों से कहना चाहेंगे, जो लोग इस चैनल पे नए आए हैं वो इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए ताकि लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो दोस्तों हम आ गए हैं एरिड फॉरेस्ट रिसर्च इंस्टीट्यूट के ये ऑफिशियल साइट पे। यहाँ पे हम लोग देख सकते हैं ये आपके सामने दिख रहा है लॉगिन या रजिस्ट्रेशन। तो लॉगिन या रजिस्ट्रेशन है तो लॉगिन अगर आप रजिस्ट्रेशन पहले कर लिए हैं तो यहाँ से आप लॉगिन कर सकते हैं। अगर आप रजिस्ट्रेशन नहीं किए हैं तो रजिस्ट्रेशन वाले पे क्लिक करके दोस्तों आपको यहाँ पे अपना रजिस्ट्रेशन को करना है। तो जैसे ही दोस्तों आप लोग रजिस्ट्रेशन पे क्लिक कीजिएगा, यहाँ पे आपके सामने आ जाएगा तीन ऑप्शन, सिटीजन, उद्योग और गवर्नमेंट एम्प्लॉय। तो दोस्तों आपको करना है सिटीजन पे क्लिक। सिटीजन पे क्लिक कर कीजिएगा दोस्तों तो आपके सामने आ जाएगा यहाँ पे जन आधार, बाहामासा, फेसबुक और गूगल। तो दोस्तों हम गूगल के थ्रू अपना रजिस्ट्रेशन, अपना ईमेल आईडी और पासवर्ड के थ्रू हम अपना रजिस्ट्रेशन कर लेंगे। तो रजिस्ट्रेशन करने के बाद दोस्तों फिर से हम रीडायरेक्ट हो जाएंगे इसी पेज पे। यहाँ पे आपको अपना लॉगिन आईडी और पासवर्ड डालना है जो आपके मेल आईडी और आपके फ़ोन पे आया होगा। तो दोस्तों यहाँ पे लॉगिन आईडी और पासवर्ड को डाल लीजिए। लॉगिन आईडी और पासवर्ड को डालने के बाद आपको नीचे दिया हुआ है कैप्चा। कैप्चा को हमें देखकर सावधानीपूर्वक भर लेना है और नीचे लॉगिन पे हमें क्लिक करना है। दोस्तों जैसे ही आप लॉगिन पे क्लिक कीजिएगा आपके सामने ये नेक्स्ट स्लाइड आ जाएगा। यहाँ पे आपको दिया होगा recruitment portal, recent app application, bill payment. तो यहाँ पे हमें रिक्रूटमेंट पोर्टल जो पहले वाला दिख रहा है भारत सरकार का एम्बलम, उस पे हमें क्लिक कर देना है। दोस्तों रिक्रूटमेंट पोर्टल पे आप क्लिक कीजिएगा, आपके सामने आ जाएगा यहाँ पे डैशबोर्ड। डैशबोर्ड में यहाँ पे दोस्तों लिखा हुआ है ऊपर प्रोफाइल लास्ट अपडेटेड और उसके बगल में लिखा हुआ है प्रोफाइल कंप्लीट स्टेटस। तो दोस्तों हमें कर लेना है प्रोफाइल कंप्लीशन स्टेटस पे क्लिक। वहाँ पे देख सकते हैं नीचे ऑन गोइंग रिक्रूटमेंट दिया हुआ है, वहाँ पे आपको लिखा हुआ है direct recruitment of AFRI 2021। यहाँ पे दिया हुआ है अप्लाई नाउ। अप्लाई नाउ पे आपको करना है क्लिक। तो दोस्तों आप अप्लाई नाउ पे क्लिक कीजिएगा तो आपके सामने आ जाएगा वेरियस पोस्ट। वेरियस पोस्ट में किसी भी पोस्ट को, जिस भी पोस्ट पे आप सेलेक्ट करना चाहते हैं उस पोस्ट को आपको टिक करना है। वहाँ पे जैसे ही आप क्लिक कीजिएगा उस पोस्ट पे तो आपके सामने आ जाएगा स्टेट रिक्रूटमेंट पोर्टल का फॉर्म फिलअप एप्लीकेशन फॉर्म का। तो यहाँ पे हमने जैसे लोअर डिवीज़न क्लर्क के लिए अप्लाई किया था तो वहाँ पे आपके सामने आ जाएगा ये आपको ये विंडो। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं लिखा हुआ है basic detail, personal detail, qualification and experience और आइडेंटिफिकेशन एंड एनक्लोजर। तो दोस्तों बेसिक डिटेल में हमें अपना बेसिक डिटेल को अच्छी तरह से भरना है। तो यहाँ पे हम अभी देखते हैं लिखा हुआ आवेदक का नाम। आवेदक का नाम में दोस्तों आपको अपना नाम, जो लोग अप्लाई करना चाहते हैं वो अपना नाम को यहाँ पे लिखेंगे। नाम लिखने के बाद दोस्तों हमें लिखना है पिता का नाम। पिता का नाम में आप लोग अपने पिताजी का नाम भर लीजिए। उसके बाद दोस्तों हम देखते हैं माता का नाम। माता का नाम में आपको अपने माताजी का नाम लिखना है। माताजी का नाम लिखने के बाद दोस्तों हमें अपना लिंग को चयन करना है, जेंडर को। यहाँ पे आप मेल फीमेल आप जो भी हैं इसे अपने अनुसार चयन कर लीजिए। उसके बाद दोस्तों दिया हुआ है जन्म तिथि, डेट ऑफ बर्थ में आपको अपना जन्म तिथि डालना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको आयु लिखा हुआ है, इसमें आपको लिखना है अपना उम्र। यहाँ पे फिर दोस्तों नीचे आ जाता है श्रेणी। श्रेणी में आपको अपना कैटेगरी चूज़ करना है कि आप किस श्रेणी से आते हैं। दोस्तों फिर आपसे पूछ रहा है क्या आप आर्थिक रूप से कमज़ोर वर्ग से हैं, ई डब्ल्यू एस कैंडिडेट के लिए ये पूछ रहा है, तो आप इसे यस और नो में आप जवाब दे दीजिए अगर आपके पास सर्टिफिकेट हो तभी। तो दोस्तों उसके बाद पूछ रहा है क्या आप पी एच कैंडिडेट हैं, तो उसे भी आपको दर्शाना है, अन्यथा नीचे दोस्तों देख सकते हैं और वैवाहिक स्थिति पूछ रहा है, यहाँ पे आप लोग अपना वैवाहिक स्थिति डाल दीजिए, आप विवाहित हैं या अविवाहित हैं। अगर विवाहित हैं तो आपको अपना जीवन साथी का नाम को यहाँ लिखना होगा। दोस्तों जीवन साथी का नाम लिखने के बाद दोस्तों नीचे दिया हुआ है मोबाइल नंबर, तो मोबाइल नंबर को आप लोग मोबाइल नंबर अपना भर लीजिए। उसके बाद दिया हुआ है ईमेल। ईमेल में आपको अपना मेल आईडी डालना है। मेल आईडी डालने के बाद दोस्तों यहाँ पे हम लोग देख सकते हैं नीचे लिखा हुआ है करस्पॉन्डेंस एड्रेस, पत्र चार पता, यहाँ पे आपको करना है पता पंक्ति एड्रेस लाइन वन, टू और थ्री, यहाँ पे आपको अपना पता को भर लेना है। उसके बाद दोस्तों आपको अपना राज्य को चयन करना है। राज्य चयन करने के बाद दोस्तों आपको अपना जिला को चयन करना है। जिला चयन करने के बाद दोस्तों यहाँ पे दिया हुआ है शहर या गांव, आप जिस भी जगह से हो अपना शहर का नाम लिख दीजिए, या आप गांव में रहने वाले हैं तो आपको अपना गांव का नाम लिखना है। दोस्तों उसके नीचे दिया हुआ है पिन कोड, पिन कोड को आप लोग को अपना भर लेना है। उसके बाद और आपको फ़ोन नंबर पूछ रहा है, वहाँ पे आप डाल सकते हैं आपके पास अगर फ़ोन है तो। फिर नीचे देखते हैं हम लोग दोस्तों लिखा हुआ है परमानेंट स्थायी पता। अगर आपका प्रेजेंट एड्रेस और परमानेंट एड्रेस सेम है तो सेम एस अबो पे टिक कर दीजिए, अन्यथा आप एक एक करके फिर से वैसे ही इस पता को भी भर लेना है। भरने के बाद दोस्तों नीचे हम लोग देख सकते हैं नेक्स्ट का बटन, नेक्स्ट का बटन पे हमें क्लिक करना है। दोस्तों जैसे ही नेक्स्ट के बटन पे क्लिक कीजिएगा आपके सामने आ जाएगा पर्सनल डिटेल में आप लोग आ जाइएगा। तो पर्सनल डिटेल में दोस्तों नीचे है देख सकते हैं अधिवास विवरण, यहाँ पे आपको अपना राष्ट्रीयता को चयन करना है, गृह राज्य आपका कौन है उसे चयन करना है। उसके बाद आपसे पूछ रहा है गृह जिला कौन है उसे आप लोग को चयन करना है। गृह जिला के बाद फिर पूछ रहा है गृह ब्लॉक क्या है आपका, उस ब्लॉक को आपको सेलेक्ट करना है। तहसील या शहर का नाम आपको यहाँ पे चयन करना है। दोस्तों उसके बाद दिया हुआ है गांव, तो गांव का नाम में आप लोग अपना गांव का नाम को चयन कर सकते हैं। फिर आपसे नीचे पूछ रहा है विशेष श्रेणी, विशेष श्रेणी में आपसे क्या पूछ रहा है, पहला सवाल क्या आप भूतपूर्व सैनिक हैं, तो अगर हैं तो आप लोग को यस और नो में सेलेक्ट कर लीजिए। कितने साल का आप सर्विस दिए हैं, स्टेटस आपको बताना है। फिर आपसे पूछ रहा है क्या आप भूतपूर्व कैदी हैं, उसको आप लोग अपने अनुसार यहाँ पे चयन कर लीजिए। अगर हैं तो यहाँ पे आपको कब से कब थे उसको बताना होगा। उसके बाद आपसे पूछ रहा है दोस्तों यहाँ पे लिख पढ़ सकते हैं आप लोग, क्या आप वर्तमान में भारतीय वानिकी अनुसंधान एवं शिक्षा पार्षद या उसके किसी संस्थान के कर्मचारी हैं, अगर आप हैं तो आपको यस और नो में जवाब देना है। किस पद पे हैं वहाँ पे लिखना है। लिखने के बाद दोस्तों आपको करना है नेक्स्ट पे क्लिक। दोस्तों जैसे ही आप लोग नेक्स्ट पे क्लिक कीजिएगा आपके सामने आ जाएगा यहाँ पे एजुकेशनल क्वालिफिकेशन का डिटेल यहाँ पे भरने को। यहाँ पे आपको नीचे देख सकते हैं हम लोग लिखा हुआ है कि यहाँ पे आपको लिखा हुआ है नेम ऑफ एग्ज़ाम, तो परीक्षा का नाम, कौन सा परीक्षा आप दिए हैं यहाँ पे आपको लिखना है। किस विषय का है तो उस विषय आपको इसमें लिखना है। उसके बाद दोस्तों किस बोर्ड या यूनिवर्सिटी से हैं उसको यहाँ पे लिखना है। लिखने के बाद दोस्तों आपसे यहाँ पे पूछ रहा है रोल नंबर, रोल नंबर आपको यहाँ पे लिख लेना है। रोल नंबर लिखने के बाद दोस्तों परसेंटेज परिणाम लिखा हुआ है, तो आपका रिजल्ट परसेंटेज में था या सीजीपीए में, उसको यहाँ पे चयन कर लेना है।
किस साल आप पास किए हैं उसको यहाँ पे चयन करना है। चयन करने के बाद दोस्तों आपसे पूछ रहा है कितना परसेंटेज आप मार्क्स लेकर आए थे, तो कितना परसेंटेज मार्क्स लेके आए थे उसको यहाँ पे लिख दीजिए। उसके बाद दोस्तों आपको करना है अपना मार्कशीट को अपलोड। मार्कशीट जो रहेगा 500 केबी तक यहाँ पे आप अपलोड कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों नीचे हम लोग देख सकते हैं बहिष्कृत करने का विवरण। तो अगर आप कभी परीक्षा के बाहर निकाले गए हैं तो इसे आप लोग अपने अनुसार भर लीजिए, अन्यथा हम करते हैं नेक्स्ट पे क्लिक। जैसे ही दोस्तों आप लोग नेक्स्ट पे क्लिक कीजिएगा आपके सामने आ जाएगा identification and enclosure. Identification and enclosure में आपको अपना फोटोग्राफ को अपलोड करना है। जो पासपोर्ट साइज़ फ़ोटो रहेगा आपका वो मिनिमम साइज आपका 50 के बी रहेगा, मैक्सिमम साइज जो रहेगा 100 के बी रहेगा। दोस्तों फाइल टाइप जो है जेपीजी या जेपीजे में रहेगा। उसके बाद दोस्तों आपको करना है सिग्नेचर अपलोड। सिग्नेचर को आप लोग ब्राउज के माध्यम से क्लिक करके अपलोड करना है। इसका मिनिमम साइज जो है 20 के बी से लेके 50 के बी तक रहेगा। दोस्तों फिर आपसे पूछ रहा है आपके शरीर पे का कोई चिन्ह या निशान, बॉडी मार्क में आपको उसको भर लेना है। उसके बाद दोस्तों नेक्स्ट पे आपको क्लिक करना है। जैसे ही दोस्तों आप लोग नेक्स्ट पे क्लिक कीजिएगा आपके सामने आ जाएगा प्रीव्यू जैसा फॉर्म का ऑप्शन। यहाँ पे आप लोग अपना फॉर्म को मिला सकते हैं या फिर अन्यथा आप अपडेट करना चाहते हैं तो यहाँ पे आप अपडेट कर सकते हैं। नहीं तो दोस्तों नीचे दिया हुआ घोषणा, घोषणा में आपको कर लेना है टिक। टिक करने के बाद आपको क्लिक करना है पे फी पे। दोस्तों जैसे ही आप लोग पे फी पे क्लिक कीजिएगा यहाँ पे आ जाएगा आपको डेट, नेम, कैटेगरी, वैवाहिक स्थिति, एप्लीकेशन फ़ी का चार्ज, किस प्रकार का रिक्रूटमेंट हो रहा है, रिक्रूटमेंट का नेम, आपके पिताजी का नाम, क्या पीएच कैंडिडेट हैं, क्या यहाँ के निवासी हैं, ये सारा डिटेल यहाँ पे हम लोग देख सकते हैं। नीचे लिखा होगा टोटल चार्ज आपका एप्लीकेशन का, उसके नीचे दिया हुआ है पे फी। पे फी पे हमें कर लेना है क्लिक। दोस्तों जैसे ही पे फी पे क्लिक कीजिएगा आपके पास आ जाएगा वेरियस पेमेंट मोड। यहाँ से आप लोग अपना नेट बैंकिंग, एग्रीगेटर, यूपीआई जो भी है आपका उसको आप लोग चयन कर सकते हैं। उसको चयन करने के बाद दोस्तों आपको करना है पे नाउ पे क्लिक। दोस्तों पे नाउ पे क्लिक कीजिएगा आपको आएगा ओटीपी। ओटीपी के माध्यम से सब चीज़ आपको यहाँ पे जानकारी दे देना होगा। फिर आपका जो फॉर्म है वो सक्सेसफुली सबमिट हो जाएगा। तो दोस्तों ऐसे करके हम लोगों ने यहाँ पे देखा कि कैसे इस शुष्क वन अनुसंधान संस्थान का जो ऑनलाइन फॉर्म आया है इस फॉर्म को हमें कैसे भरना है, ये स्टेप बाय स्टेप हमने आपको पूरी जानकारी दी इस वीडियो के माध्यम से। अगर ये वीडियो आप लोग को अच्छा लगा हो तो इसे लाइक कर दीजिएगा और हर एक ज़रूरतमंद लोगों के साथ शेयर कर दीजिएगा। अगर आपने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है biharichacha को तो सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। धन्यवाद।